Hello friends, welcome to ixamBee. I am Susheel Ragade, ex manager Reserve Bank of India. और आप सबको पता है चार दिन पहले IFSCA ने यानी कि international financial services centres authority, इन्होंने एक ग्रेड ए का नोटिफिकेशन रिलीज़ किया है। उसके बारे में मैंने ऑलरेडी दो तीन वीडियो बनाए हैं। अभी ये न्यूज़ मैंने इसलिए बनाया क्योंकि रिसेंटली आज ही इसके बारे में एक बहुत ज़बरदस्त न्यूज़ आया है। तो IFSC मैं पहले से बोल रहा हूँ कि ये काफ़ी पावरफुल ऑर्गेनाइजेशन होने वाली है और आज के डेट में यानी कि अठारह फरवरी के दो हज़ार तेईस के न्यूज़पेपर में इसके बारे में एक अच्छा न्यूज़ आया है। IFSC gift centre, IFSC यानी कि ये इंटरनेशनल फाइनेंशियल सर्विसेज सेंटर, ठीक है, ये है। इसको रेगुलेट करने वाली ये IFSC अथॉरिटी है। गिफ्ट यानी कि गुजरात का सिटी है ये, जो स्पेसिफिकली हमने यहाँ पे बनाया हुआ है। इसको क्या करने वाले, क्योंकि आगे जाके ना ये अलग-अलग भी सिटी बने, जैसे गुजरात है तो गिफ्ट है, महाराष्ट्र में कुछ अगर आएगा आगे तो उसको एम आई एफ टी कहेंगे। तो जैसे स्टेट में बनेगा उस तरफ से इसको नाम दिया जाए। तो इसलिए ना लोगों को कंफ्यूजन होता है IFSC क्या है, IFSCA क्या है, ये गिफ्ट क्या है। तो ये मैंने आपको यहाँ पर कंफ्यूजन क्लियर कर दिया। तो ये जो सिटी है इसको अभी हम पावरफुल बनाएंगे। जैसे London है, हम इंटरनेशनल फाइनेंशियल सेंटर London है, Singapore है, हांगकांग है, वहाँ पर फ्रैंकफर्ट है, वहाँ पर न्यूयॉर्क है, वहाँ पे जैसा फाइनेंशियल एक्टिविटी होती है उसी तरीके से एक्टिविटी यहाँ पे बने और ये भी एक इंटरनेशनल फाइनेंशियल सेंटर बने। ऐसे बनाने की तैयारी कौन कर रहा है? RBI एंड गवर्नमेंट, यानी कि केंद्र सरकार, ठीक है। और ये काफ़ी पुराना प्रोजेक्ट है, I think दो हज़ार सात आठ का प्रोजेक्ट है। आ, उस टाइम मोदी जी गुजरात के चीफ मिनिस्टर थे, उनके दिमाग में ये आइडिया आया था। और अभी जो जब वो प्राइम मिनिस्टर बन गए पूरे इंडिया का, अभी वो पूरा आपको पता है पावर सेंटर कंट्रोल करते, तो उन्होंने वो उनका प्रोजेक्ट है। इसलिए ये जब तक मोदी जी रहेंगे और बाद में भी अगर मान लीजिए कोई इतना बड़ा इन्वेस्टमेंट हो जाता है ना, तो आगे जाके पाँच दस पंद्रह साल के बाद जब गवर्नमेंट चेंज होगा तो वो भी इसको कंटिन्यू आगे करेंगे, क्योंकि ऑलरेडी काफ़ी इन्वेस्टमेंट यहाँ पर हो रहा है। तो ये क्या न्यूज़ है वो हम आगे देखते हैं। तो अगर आपने ये वीडियो नहीं देखे होंगे तो देख लीजिए। ये मेरा पहला वीडियो था जहाँ पर चौबीस हज़ार व्यू आए हैं, ये फिर सिक्स पॉइंट सेवन के, then four point two के, और अभी मैडम ने, प्राची मैडम ने ये वीडियो बनाई, ये भी आप देख लीजिए, जहाँ पर हमने SEBI और IFSCA का जो एग्ज़ाम जो पैटर्न दिया हुआ है उसका हमने यहाँ पे कंपैरिजन किया। अभी ये न्यूज़ है जिसके बारे में मैं बात कर रहा हूँ, अठारह फरवरी दो हज़ार तेईस का जो बिजनेस स्टैंडर्ड है उसके पेज नंबर फोर पे ये आया है। Acquisition, financing and offshore derivatives, ठीक है, आप बस इसको एक बार सुन लीजिए। RBI IFSCA may frame fresh norms for GIFT City, ठीक है। The Reserve Bank of India and IFSCA are soon expected to come with guidelines aimed at making IFSC GIFT City more competitive vis-a-vis other financial centers such as London and Singapore and relatively attractive as a platform for investment in India.
और ये बहुत ही अच्छा प्लेटफॉर्म यहाँ पर होने वाला है, इससे काफ़ी हम इन्वेस्टमेंट अट्रैक्ट करेंगे। These guidelines expected to be out in the in a month will be for permitting acquisition financing by IFSC banking units of foreign banks and recognizing offshore derivative instrument as a valid contracts. यानी कि जो बाहर ऑफशोर यानी कि जो बाहर होते हैं उसको इस GIFT City में उसको वैलिड कॉन्ट्रैक्ट माना जाएगा। These were some of the IFSC related announcements made in the recent union budget by Finance Minister Nirmala Sitharaman. She also announced amendments to the IFSC Act to avoid dual regulation. आपको पता है IFSC GIFT City में जो कुछ भी होने वाला है उसका पूरा पावर IFSC के पास होने वाला है, यानी कि वहाँ पर RBI होगा या SEBI रिलेटेड कोई होगा या PFRDA है या कोई भी रेगुलेटर रिलेटेड काम होगा, इसके ऊपर यहाँ पर IFSCA होने वाला है। इसलिए ड्यूअल रेगुलेशन का प्रॉब्लम ना आए, इसलिए कुछ अमेंडमेंट करने वाले हैं। Eliminate the need for the multiple clearance for banks and other financial institution looking to set up branches in the GIFT City. यानी कि GIFT City में ब्रांचेस ओपन होगी तो उसके लिए IFSC के पास जाना पड़ेगा, RBI के पास जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ठीक है, यानी कि RBI का जो थोड़ा पावर है उस पर्टिकुलर एरिया में कम हो जाएगा। The idea for foreign banks which set up offices in the GIFT City is to access the pool of capital outside, यानी कि बाहर का जो कैपिटल है वो इंडिया में आएगा। Acquisition financing is a very nascent stage in the Indian markets and that is something many financial institution want to get into, the said a senior government official. यानी कि एक्विजिशन फाइनेंसिंग अगर यानी कि आपको किसी को एक्वायर करना है, किसी कंपनी को एक्वायर करना है, उसके लिए जो पैसा चाहिए उसको हम कहेंगे एक्विजिशन फाइनेंसिंग। अभी हमारे यहाँ पे इतना फेमस नहीं है, लेकिन नई नई बैंक्स आएंगी वो उसके लिए कैपिटल लगेगा और वहाँ पर ये जो बिजनेस है इंडिया में आगे जाके फ्लरिश करेगा। The official said the guidelines for the acquisition financing and allowing offshore derivative instruments trading will be liberal. Liberal यानी कि अगर इंडिया में होगा तो इसको स्ट्रिक्ट रेगुलेशन होता है SEBI का, लेकिन यहाँ पर थोड़े से लिबरल रिस्ट्रिक्शन, रूल्स रेगुलेशन हो सकते हैं। When compared with the that of the domestic financial system, as IFSC GIFT City is a regulatory sandbox. Regulatory sandbox का मतलब है यहाँ पर डिफरेंट डिफरेंट एक्सपेरिमेंट किए जाते हैं और वहाँ पर कुछ रूल्स एंड रेगुलेशन है वो रिलैक्स या चेंज किए जाते हैं। The challenge, challenge was to convince the RBI to allow a more liberalized environment in acquisition financing if foreign banks are willing to take that risk, and there is a certain amount of risk in the, this sector in terms of capital exposure, the person said. यानी कि आपको पता है बैंकिंग में जो कुछ भी होता है उसका रिस्क असेसमेंट है, जो कुछ भी RBI को करना होता है, लेकिन यहाँ पर फॉरेन एंटिटी जो आएंगी इस IFSC GIFT City में, वहाँ पर थोड़े से नॉर्म्स रिलैक्स करने पड़ेंगे।
The offshore derivative instruments, the official said, is was one area where IFSC Gift City is losing the market to other financial center. यानी कि यहाँ पर अगर हम रूल थोड़े से रिलैक्स नहीं करेंगे तो ये जो बिजनेस है ये London, Singapore, Hong Kong, Frankfurt यहाँ पे चला जाएगा। ठीक है, the finance minister has announced way to make a regulation and the clearances for GIFT City streamline. Streamline यानी कि वो एक तरीके से अच्छे तरीके से हो जाए, यहाँ पे ज़्यादा हर्डल ना आए। She said that the powers under the SEZ Act, SEZ यानी कि special economic zone, special economic zone भी एक फॉरेन टाइप का एरिया होता है, वहां पर डोमेस्टिक लॉज एप्लीकेबल नहीं होते हैं, will be delegated to IFSC and the IFSC Act will itself be amended for statutory provisions for arbitration, ancillary services and avoiding dual regulation under SEZ। यानी कि यहाँ पर IFSCA इतना पावरफुल बनने वाला है, सारे एक्ट उसके अंडर सबज्यूम हो जाएंगे GIFT City के अंदर। This is a legal requirement and the challenges will be made under the changes will be made under the, uh, 2023 finance bill. Finance bill आपको पता है जो हम, uh, बजट में प्रेजेंट करते हैं। According to the finance bill, the Income Tax Act and the Securities Contracts Regulation Act will also be amended to get rid of the dual regulation and oversight for companies setting up business near branches in the GIFT City. यानी कि यहाँ पर इनकम टैक्स रिलेटेड हो, कोई भी लॉ हो, इंडिया के लैंड का कोई भी लॉ हो, उसको यहाँ पर थोड़ा सा रिलैक्स किया जाएगा, यानी कि जिसकी वजह से फॉरेन कंपनीज यहाँ पर आएंगी। Sitharaman madam also announced the setting up a single window IT system for registration and approval from the IFSCA, SEZ authorization, GST network, RBI, Securities and Exchange Board of India and Insurance Development Regulatory Authority. इसी के वजह से RBI से, SEBI से, PFRDA से लोग यहाँ पर पर्पसफुली लाए भी गए हैं और कुछ लोग यहाँ पर डेस्परेटली आए भी है, क्योंकि बहुत पावर यहाँ पर मिलने वाला है। बस अगर आपने इतना इसको पढ़ लिया है तो इसका यूज़ आपको कुछ क्वेश्चन प्रीलिम्स में आ जाएंगे, कुछ क्वेश्चन मेंस में यानी फेज़ वन फेज़ टू में आएंगे, इंटरव्यू में भी आएंगे, तो आपको यहाँ पर फ़ायदा होने वाला। ठीक है, और ये सिलेबस है, सिलेबस अच्छी तरीके से देख लीजिए, स्ट्रैटेजी बनानी पड़ेगी। देखो क्या है ना, जैसे मान लीजिए मैं एक एनोलॉजी देता हूँ कि आपको चलना है या आपको भागना है, सब लोगों को चलना भागना आता है, लेकिन सही रास्ता जिसको पता है वही डेस्टिनेशन पे पहुंचेगा। तो सिमिलरली हमें क्या करना है, एक, एक रास्ता ढूंढने वाला जो मेंटर है वो अगर आपको मिलेंगे तो पढ़ाई तो सबको करनी है, लेकिन कुछ लोग डायरेक्शन भटक जाते हैं तो फिर वो अलग सही रास्ते पे नहीं पहुंच पाते। और हमने काफ़ी अच्छा एक वर्कशॉप किया था 16 को, बहुत अच्छा रिस्पांस आया था, 300 लोगों ने पार्टिसिपेट किया था। अगर आपने वो अटेंड नहीं किया था किस रीज़न के वजह से, तो अभी हमने उसका रिकॉर्डिंग हम आपको हम दे रहे हैं, एक नीचे फॉर्म है, वो फॉर्म जैसे भरेंगे, जैसे ही वो फॉर्म, अ, एंड हो जाएगा वहाँ पे आपको लिंक मिल जाएगी और वो वहाँ पे जाके आप वो वर्कशॉप रिकॉर्डेड फॉर्मेट में सकते हैं। ठीक है, अभी हमारा कल से बैच चालू होने वाला है, इसका पूरा टाइम टेबल यहाँ पे दिया है, उसका लिंक भी है, आप वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। ठीक है, और ये फैकल्टी से आपको पढ़ाएगी, पूरा स्केड्यूल है, 60 प्लस 50 75 डेज क्लासेस का ये शेड्यूल है। अगर आगे पीछे थोड़ा सा डेट, अ, कम ज़्यादा होता है तो हम उसके हिसाब से एंड का जो क्लासेस होंगे वो मॉडिफाई।
वहाँ पर करेंगे। और ये काफ़ी अच्छा नोट है जो बजट में इकोनॉमिक सर्वे में IFSC GIFT City के बारे में क्या क्या आया था, अगर वो आपको पढ़ना है तो ये फाइल आप यहाँ पे डाउनलोड कर सकते हैं। और अभी काफ़ी अच्छा डिस्काउंट चालू है और जो ऑलरेडी ixamBee के स्टूडेंट हैं उनको हम और डिस्काउंट यहाँ पर ऑफर कर रहे हैं, तो आप यहाँ पर कॉल करके पूछ सकते हैं कितना डिस्काउंट, ठीक है। और ये हमारे बाकी हम नंबर वन है सारे रेगुलेटरी बॉडी exams में, ये हमारे रिजल्ट है, सारे ऑथेंटिक रिजल्ट्स है टाइम्स ऑफ इंडिया के फ्रंट पेज पे हम ये पब्लिश करते हैं। और आपको हमारे यहाँ पे बहुत अच्छा क्रिस्प कंटेंट मिलेगा जिससे आपकी तैयारी फास्टर होगी, आपका काफ़ी टाइम सेव होगा, जो एडिशनल टाइम आपको मिलेगा जिससे आप रिविजन कर सकते हैं। Thanks for watching this video and all the best for your studies and upcoming examinations.